तो दोस्तो आज में लेकर आया हूँ Realme 9950 और भाई साब जितनी अच्छी इसकी designing आपको मिल रही है आप देख सकते हूँ या आप एक glitter अगरा यानि कि चमकियों अगरा काफी ज़्यादा है इसके अंदर तो भाई साब इसके अंदर जो hidden features तो इन hidden features को अच्छी तरह से समझने के लिए आपका जरूरी है कि वीडियो को end तक ध्यान से देखते रहे है अगर आपको ये hidden features नहीं पता दोस्तों तो आपका मतलब बहुत ही बड़ा नुक्सान हो रहा है अगर इन hidden features को जान लेते हो तो आपका जो mobile का चलाने का तरीका है काफी ज्यादा आसान हो जाएगा और काफी ज्यादा मज़ आएगा तो चली बिना time waste किये करते हैं hidden features को start तो चली दोस्तों बढ़ते हैं सबसे पहले hidden features की तरफ तो इसके लिए आपको जाना है से settings के अंदर और यहाँ पर नीचे आना है और यह देख पार हैं कि personalization इसके उपर आपको click कर लेना है और यहाँ पर अगर आप पहली बार यहाँ पर आयो तो agree and continue कर लीजी फिर allow कर लेना है अब यहाँ पर देख सकते हो जैसे कि old paper से हैं जो कि आपको पता होगा और themes मिल जाती है काफी अच्छी अच्छी अगर आपके पास internet है तो आप free में यहाँ पर काफी अच्छी themes भी download कर सकते हो पर यहाँ पर नीचे आपको option मिल जाएगा icons का तो यहाँ पर जब icons के उपर आप click करते हो तो यहाँ पर देख सकते हो जैसे कि facebook, instagram आपका जो भी app है photos और आप इनको change कर सकते हो जैसे कि facebook कुछ इस तरह से है तो यहाँ पर material के अंदर करोगे तो कुछ इस तरह से photos और भी पूरा change हो चुका एक बार ध्यान से देखना यह देखे पहले photo जैसा था अब photo जैसा हो चुका है और यहाँ पर पेबल के अंदर करोगे तो यह देखे photos कुछ इस तरह से हो चुके है तो यह पर आप इन सभी को customize कर सकते हो और आप चाहते हो इनकी size बढ़ानी है जैसे कि यहाँ पर जो आपका photos और इनकी size को बड़ी करनी है तो यह देखे size बड़ी हो चुकी है और आप चोटा करना चाहो तो यह देखे चोटा कर सकते हो अब को डिफोल्ट रखना चाहो तो डिफोल्ट भी कर सकते हो और यहाँ पर अगर custom पर आप जब क्लिक करते हो तो यहाँ पर इनकी design निगे ना जो इनका shape है इसको भी आप change कर सकते हो जैसे कि मैं दिखाता हूँ आपको अभी Facebook को अगरा कुछ इस तरह से यह देखिए अभी ऐसे हो चुके हैं अब ऐसे हो चुके हैं आपको जो भी अच्छा लगता है जैसा भी लगता है इनको कस्टुमाइज कर लिए इससे क्या होगा अगर आपको कोई मतलब मुबाइल लेक जैसे कि मैं अपलाई करके दिखाता हूँ आपको यहां पर कोई भी नाम नहीं है मतलब आपको इसे ही सकल देखके पहचाना पड़ेगा कि कौन सा एप क्या है और अगर वापस वापको नाम यहां पर लाने हैं तो यहां पर देख सकते हो आपके जो यहां पर ऊपर उपर करना है यहां और आपको आप क्यों मेने वाइफाइ को कर रखाय है तो रखाय है और मुझे अपनी मरसी से करना चाहता हूं तो आप रेंडट भी कर सकते हो जैसा कि आधि पर देखे रेड़ हो चुके हैं आपको जो फिवरेट कलर है वो कर सकते हो जो भी आपको अच्छा लगता है डिफोल्ट रखना चाहते हूं वापस यहां पर डिफोल्ट पर कर देजिए और भी काफ़ी सारे कलर्स आपको मिल जाएंगे और यहां पर नीचे आपको ऑप्षि आपको पता होना ध्यान में होना जरूरी है यह फिर दोस्तों में बहुत यची चीज बताता हूं जैसे कि आपके यहां पर नोटिफिकेशन आते ठीक है अब यहां पर ऐसे क्या करते हो इसली क्लियर कर देते हो तो यहां से क्लियर हो जाते हैं पर आप चाहते हूं कि मैं यहां से क्लियर भी कर दूँगा तो अगर आप एक महीने के बाद भी जाकर देखोगे तो आपको पूरी हिस्ट्री मिल जाएगी कि कौन सा है कब और कहां से मतलब कौन सा नोटिफिकेशन वगर आया था तो यह कैसे होगा मैं कुछ इस तरह से हैं तो आप बेटरी का स्टाइल चेंज कर सकते हो वर्टिकल और यह लूप वोलक आप यह चलकते हैं देखिए कुछ इस तरह से अगर आप करना चाहो तो इससी भी कर सकते हो तो आप अपनी मर्जी से इन सभी को रख सकते हो और यहां पर देख सकते हो और कितनी MB per second आपका internet चल रहा है और इसकी के उपर आपको मिलता है notification icon जैसी कि अभी यहाँ पर कोई भी notification आए हुआ है तो यहाँ पर icon show हो रहे हैं आप चाहते हूं यहाँ पर numbers के अंदर show हो कि seconds के अंदर भी मतलब कितनी seconds चल रही है इसके उपर कर लेना है अब यहाँ पर seconds भी चलने लग चुकी है तो आपको यहाँ पर minutes के साथ seconds भी चाहिए तो आप इसको भी own कर सकते हो और नहीं तो आप time time चाहते हो तो time भी लग सकते हो और दोस्तों यहीं पर आपको बेक जाके दिखाऊंग तो जो मैंने आपको बताया था नोटिफिकेशन हिस्ट्री का उसके लिए आपको जाना है more settings के अंदर और यह देखिए नोटिफिकेशन हिस्ट्री का आपको option मिल जाएगा जिसको और कर लेना है अब क्या होगा दोस्तों आप जैसे कि आपको है कुछ भी किलिर कर देते हो यह देखिए अब यहाँ पे आपके पूरी detail आ जागे है जासे दबल टेप करते हैं तो उनका mobile ओनो हो जाता है और डबल टेप करते हैं उनका mobile ओन हो जाता है ना है उतने के अंदर यहाँ करना है और यहां पर पर यहां पर दोड़ाने के पाद आपको यह पर प्रेस करने की जरूरत नहीं आपको यह को यह से आप चाहते हो कि मुझे एक साथ में दो एपस को यूज करना है यानि कि आप चाहते हो कि मुझे वाटसप पर चेटिंग भी करनी है और साथ में मुझे यूटूब पर वीडियो वगरा भी देखने हैं तो यह कैसे देख सकते हो जैसे कि मैं आपको दिखाता हूं यहाँ पर फिर यहां पर चला सकते हो और आप इनको बढ़ा या च्वाल आए तो इसको इतना घर लीजिए और मेशज देसे वाले को बढ़ा रखना है तो अगर सकते हो और अगर आपको पूरा है पे इसे कर लेजी देखिये नीचे कर लेना है तो आप एसे एक साथ में दो एप्सकों यूज कर सकते हो तो चलिए दोस्तों अब मैं पारे होंगे जैसे कि डार्क मोड का उप्शिन मिल जाता है तो यहां पर आप क्या है जब भी रात को मोईल ज्यादा यूज़ करते हो तो डार्क मोड को ओन कर लिजी इससे आपके काफी ज्यादा फाइदा होगा बेटरी भी बहुत ही कम ड्रेन होगी और यहां पर चाहते हो मुझे नाइट के अंदर तो मतलब वो डार्क मोड रखना है और डे के अंदर डार्क मोड नहीं रखना है तो आप इसको कस्टुमाइज कर सकते हो और यहां पर अगर देखोगे तो एडिप्टिव ब्रैटनेस का उप्शिन मिल जाता है यानि कि आप चाहते हो कि मुबाइल की थोड़ी ड्रेन ज्यादा हो रही है और आई कंफर्ट को भी ओन कर सकते हो अगर आप बुक्स वोगेला ज्यादा पढ़ते हो या चैटिंग करते हो ज्यादा तो इसको आपके आँखें बहुत ही कम खराब होगी तो इसको भी आप एक बार जरूर ट्राइक कर सकते हो तो चलिए अब बताता हूं स्क्रीन और यहाँ पे आपको सब्सक्राइब بकें और इसको לס़ित कर ल teaspoon हो और तो select भी score रख सकते हो तो चलिए अब मैं आपको एक बहुत ही अच्छी trick बताता हूँ जैसे कि आपका कोई दोस्त है वो आपको बोलता है कि यार मुझे मतलब आपका mobile जीए और सिर्फ call करनी है पर आपको लगता है यार कोई हमारी privacy leak ना कर दे कोई data leak ना कर दे या कोई आपके बच्चे मांगते हैं कि मुझे सिर्फ YouTube देखना है पर आपको डर है कि कुछ delete विलिट ना कर दे तो इसके लिए मैं आपको एक बहुत यची trick बताता हूँ इसके लिए आपको जाना है settings के अंदर और नीचे जाना है और यह देख पा रहे होगे password and security तो यहाँ पर आपको बता होगा लोग screen के password होगे रा face log, fingerprint यहाँ पर लगा सकते हो यह तो आपको बता होगा पर मैं आपको जो बताने वाला हूँ उसके लिए आपको जाना है system security के अंदर और सबसे नीचे आना है और screen pinning का आपको option दिख जाएगा यह देख बारे होगे इसके उपर आपको click कर लेना है और इसको own कर लेना है अब मैं दिखाता हूँ क्या है इसका मतलब यह देखिए अब आपको recent shapes वाले पर जाना है और two dots पर click करना है और यहाँ पर आपको इसको pin कर लेना है अब यह पिन हो चुका है ठीक है अब आप इसके bake वगेरा जाना चाओगे तो नहीं جा सकते देखिए किसी भी अगे को klik कर दीजा बैग नहीं जा सकते हैं। आप यहां पर बस इसको चला सकते हो जितना चलाना है zat बैग नहीं जा सकते Hey पर अगर आपको बैग जाना है तो 중 that बैप बटन ऑन वा Ellis बेठ以前 हो और यह तो साथ में ही खोलोगे तब तक वह उस एप को अंपिन नहीं कर पाएगा यह भी काफी यूजफुल इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब तो बनता ही है तो चलिए यार अब मैं आपको बताता हूं कि आप अपने मोबाइल के अंदर कुछ भी फोटो वीडियो वगरा च्छिपाना चाहत है कुछ भी फोटो वीडियो वगरा च्छिपाने का किसी वेप के लोग वगरा लगाने का तो इसके लिए आपको जाना है सेटिंग्स के अंदर और यहां पर प्राइविसी का उप्शन आपको दिख रहा होगा इसके उपर आपको क्लिक करना है और यह देखिए एप लोग जाने है और आप किसी वेप को हाइड कर सकते हैं और जो आपको हीडन एप देखने हैं वह यहां पर आपको शूप हो जाएंगे जिस भी आप काफी आसान सा है और यह प्राइविट चैप ओप्शन मिल जाया है यानि कि आप यहां पर कोई भी फोटो जूडियो जोगर चि सब्सक्राइब के लोक लगा सकते हैं तो चलिए दोस्तों आपको एक बहुत अच्छी चीज और बताता हूं जैसे कि आप यहां पर त्री डॉर्स पर क्लिक करते हो तो आपके यहां पर जैसे सेटिंग्स है यानि कि यहां पर अगर आपके गलेरी रहीगी तो सारे फोटो दीखते हैं तो खोई यस देखता है खोटो जाते हैं आप चाहते हुं इसको हाइड करना है जैसे कि यहाँ पर सेटिंग्स करने हैं अ'reक काądेरा चाहते हो दो इंब सब्सक्राइब तो आप इनको को हटा देते हैं यहां पर कोई आपका जो एपस है तो आप चाहर पहरे हो है ना पुर्फ करोज्थे और एंको आपको मतलब रखना है कर सकते हो तो आप इस को ओफब कर सकते हैं तो काफी अच्छा है डिजाइनिंग भी काफी अच्छी मिलती है तो आप चाहते हो कि मुझे पूरो आइपून की तरह बनाना है अपने मोबाइल को यानि कि निचे के बटन्स हो गयरा है इनको हाइड करना है यहां पर दिखने नहीं चाहिए तो इसके लिए आपको क्या करना है सेटिंग्स के अंदर जाना है और निचे आना है निचे आने के बाद यहां पर यहां पर यह देख पार हैंगे सिस्टम सेटिंग्स का उप्शन मिल जाता है और यहां पर सबसे उपर आपको दिख रहा होगा सिस्टम निविगेशन इसके उपर जब क्लिक करते हो तो यहां यहां पर पूरा सिखा देगा और इदर से करोगे तो भी बेग चला जाएगा और अगर आपको यहां पर रख सकते हो तो आपके पूरी बटन पर लेफ्ट हैंड पर जा चुके हैं तो आप अपनी मर्जी से इन सभी को कस्टुमाइज कर सकते हो तो चलिए दूस्तों बढ़ते हैं अगले फीजर की तरफ तो जैसे कि यहां पर आपको search का option आता है यहां पर आप eran सर्च वराना सवर्भ नौटिपकेशन बारा जाएग वह कैसा अगया मोर के अंदर चले जाना है और यहां पर आपको जैसे की नीचे बाहर आ जाएगा यह दिखी पूरा उपर से करने की जरूरत नहीं आप यहां से कहीं से भी कर लो यह नोटिफिकेशन बाहर आ जाएगा तो यह भी काफी यूजफुल आपके लिए हो सकता है तो चलिए दोस्तों अब मैं आपको कुछ स्क्रीन सोट से रिलेटेड बता देता हूं जैसे कि यहां पर बटन और व्ल्यूम डाउन बटन से लेते हैं तो मैं आपको यह जया और यहां से आप yourına साफ यह नहीं है और आपके लिए फोटो के नंदर देख सकते हैं इने कितना बड़ा स्क्रीन सोट ले लिया है तो यह आपके लिए तो यह क्या करना पड़ता था जो लेना होता था तो दो पर कर लेजिए इसको यह पो किसक्रीन सोट को यह पर पूरा एडिट कर सकते हो तो यार दो हमारा या इंटर कोeger सारे रेखनी हो चुके हैं और और के बाकियें पर वीडियो काफी लंबी हो चुके कि है इसलिए मैं आपको एक आखरी की चीज़ बताता हूं जो कि आपके लिए बहुत ही उसफूल हो सकती है तो इसके लिए आपको जाना है सेटिंग्स के अंदर और यह देखे नीचे आना है और यह देख पारें कि डिजिटल वेल बिंग एंड परेशनल कंड्रोल इसके पर कौन से एप को यूज किया है तो आप अपने मोबाइल के अंदर जाकर जरूर देखिए कि आपने ज्यादा को यूज को होना जरूरी है कि हमारा जो कीमती समय है हम कहां पर बिता रहे हैं और आप पूरे एक महिने की डिटेल जाकर देख सकते हो तो यह दोस्तों काफी ज्य तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही आपे काफी सारे हिडिन फीचर्स हो चुके हैं और अगर आपको और हिडिन फीचर्स चाहिए रियल मी 995G के तो आप मुझे कोमेंट करके बता सकते हो और दोस्तों आपका इससे रिलेटेड कोई भी सवाल हो तो आप मुझे कोमेंट